Hello guys, welcome back to solution Mitra. So दोस्तों, जो हमारी यहाँ पे परमुटेशन कॉम्बिनेशन सीरीज चल रही है उसकी नेक्स्ट वीडियो के साथ हम हाजिर हैं। तो बेसिकली हमने यहाँ पे जो पिछले दिन वीडियोस कराए थे उसमें हमारे पास कुछ डिजिट्स अवेलेबल थी और फिर हमें क्या बनाना था, कोई नंबर बनाना था, रिपीटेशन करना था डिजिट का और नहीं करना था। यहाँ पे जो हमारा आज का क्वेश्चन है इसमें हमारे पास कह रखा है जैसे a person has three shirts, four coats and six ties, in how many ways can he wear them. तो इस प्रकार का जो क्वेश्चन होगा वो भी परमुटेशन के अंतर्गत आता है। तो बेसिकली मैं पिछले तीन वीडियोस में थोड़ा सा एक चीज़ मिस कर गया कि हमने डायरेक्ट अप्रोच अपना दी थी, हमने वहाँ पे ये नहीं बताया था कि परमुटेशन कैसे वहाँ पे यूज हो रहा था। तो जैसे यहाँ पे मैं बता देता हूँ परमुटेशन का मतलब क्या होता है, अरेंजमेंट, कितने तरीके से हम अरेंज कर सकते हैं चीज़ों को। तो यहाँ पे ये देखो हमें क्या कह रखा है कि कोई व्यक्ति है, सपोज आप ही हैं वो, आपके पास क्या है, तीन शर्ट हैं, आपके पास क्या है, फोर कोट हैं और आपके पास क्या है, सिक्स ties हैं। अब कह रहा है कि इन तीनों चीज़ों को आप कितने तरीके से पहन सकते हो। कितने तरीके से पहनने का मतलब है कि हमें क्या करना है, इनका अरेंजमेंट बनाना है। जैसे आपके पास तीन शर्ट हैं, आपने ऐसे कह दिया S one shirt, S two shirt, S three shirt. ऐसे आपके पास कोट हैं चार, तो C one coat, C two coat, dot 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 ऐसे करके सी फोर कोट तक। ऐसे ही टाई है आपके पास, तो टी वन टाई है सपोज, छः टाई है, टी टू टाई है, टी थ्री टाई है, T four, T five and T six tie, इस प्रकार से हमारे पास होंगे। अब इनका अरेंजमेंट बनाओगे आप तो आपने देखा होगा एक एरो डायग्राम भी बनता है, और आप चाहे ऐसे भी बना सकते हो कि एस वन शर्ट के साथ पहले दिया आपने कोट वन पहना, ऐसे ही आपने टाई वन पहनी, फिर आपका मन किया कि शर्ट वन रहने दी, कोट वन रहने दिया और टाई टू पहन ली, फिर आपका मन किया कि आपने शर्ट वन रहने दी, कोट टू कर दिया और टाई फर्स्ट ही रहने दी। ऐसे बहुत सारे अरेंजमेंट मिल सकते हैं हमारे। तो यही क्या होते हैं हमारे परमुटेशन कहलाता है, जो ये अरेंजमेंट है आंकड़ों का, हमारा जो डाटा है गिवन उसका जो अरेंजमेंट होता है वो हमारा परमुटेशन होता है। हम परमुटेशन से नंबर ऑफ अरेंजमेंट फाइंड कर सकते हैं कि कितने हमारे पास अरेंजमेंट होंगे जो हमारे पास गिवन डाटा है उसका। अब यहाँ पे देखो, एक तो यही मेथड है भाई, आप ये अरेंजमेंट बनाते रहो बनाते रहो, तो कितने अरेंजमेंट बना पाओगे, ये तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारा काम आता है क्या, परमुटेशन। इस प्रकार के डाटा के साथ जो खेलने का तरीका है वो हमारा परमुटेशन हमें देता है। जैसे कि यहाँ पे एक तो डायरेक्ट अप्रोच से मैं ऐसे कर सकता हूँ, तीन शर्ट हैं, चार कोट हैं, सिक्स ties हैं, तो मैं उनको कितने तरीके से पहन सकता हूँ। जैसे हम वहाँ पे डिजिट बना रहे थे, डिजिट का अरेंजमेंट कर रहे थे, जैसे ये तीन प्लेस थे, तीन अंकों का संख्या बनाना था ना, तो हमारे पास दस डिजिट अवेलेबल थे, तो हम क्या कर रहे थे, रिपीटेशन हो चाहे नहीं रिपीटेशन हो, हम बोल रहे थे यहाँ पे दस भर सकता हूँ, यहाँ पे दस भर सकता हूँ, यहाँ पे दस भर सकता हूँ, अवेलेबल ये थे ना, इंटू कर रहे थे और टोटल हमारे पास पॉसिबिलिटी मिल जा रही थी। तो सेम मैनर में यहाँ पे हमारे पास तीन शर्ट अवेलेबल हैं, चार कोट अवेलेबल हैं, छः टाई अवेलेबल है, तो इनको कितने तरीके से पहना जा सकता है या कितने अरेंजमेंट हो सकते हैं दूसरे तरीके से कहूँ तो तीन गुणा आ गया, चार गुणा आ गया, छः कर दो, कितना हो गया ये, तीन चौको बारह, बारह छः कितना हो गया बहत्तर। तो बहत्तर तरीके से हम क्या कर सकते हैं, पहन सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा।
अब आप बोलोगे यहाँ पे तो आपने डायरेक्ट कर दिया भाई, परमुटेशन तो कहीं पे दिखाई नहीं, परमुटेशन का आपने फॉर्मूला देखा होगा, वो तो कहीं पे यहाँ दिखाई नहीं, तो दिखा देते हैं उसको भी कैसे दिखेगा वो। तो देखो परमुटेशन का फॉर्मूला क्या होता है, जैसे ये एन पी आर से डिनोट करते हैं, इसका मतलब ये है कि एन वस्तुओं में से आर वस्तुओं को लेकर के कितने अरेंजमेंट बन सकते हैं, ये एन पी आर इसी चीज़ को दर्शाता है। ये पी परमुटेशन को दिखाता है और एन का मतलब है कि एन टोटल हमारे पास ऑब्जेक्ट है, उसमें से आर ऑब्जेक्ट एक टाइम पे सेलेक्ट करके हमें क्या करना है, अरेंजमेंट बनाने हैं। इस इतना जो यहाँ पे ये सिंबल दिख रहा है इसका इतना मतलब होता है। तो ये हमारा कितना होता है, एन फैक्टोरियल डिवाइड बाय क्या होता है, एन माइनस are का फैक्टोरियल। ये हमारा क्या होता है, इस चीज़ की वैल्यू होती है। ठीक है जी। अब हमने डायरेक्ट अप्रोच से बहुत तर किया था, इस अप्रोच से देखते हैं कि ये भाई अगर हमने परमुटेशन बना रहे हैं, हम कह रहे हैं परमुटेशन से ये निकल सकता है, तो निकाल के देखो भाई। तो सबसे पहले जैसे मैं यहाँ पे देखूँगा कि तीन शर्ट हैं हमारे पास टोटल, और मुझे क्या करना है, एक टाइम पे तो एक ही शर्ट पहनूँगा ना, तो तीन शर्ट में से एक शर्ट को लेकर के अरेंजमेंट बनाने हैं। इंटू यहाँ पे क्या करना है, चार कोट अवेलेबल हैं, एक ही कोट तो पहनूँगा एक टाइम पे, तो चार में से एक कोट लेना है, फोर पी वन। इंटू क्या करूँगा यहाँ पे, छः कोट में से मुझे क्या करना है जी, ये थोड़ा यहीं पे कंजस्टेड हो गया, सिक्स टाई है, सॉरी हाँ सिक्स टाई में से मुझे क्या करनी है, एक टाई तो पहनूँगा एक टाइम पे, तो सिक्स पी वन। इन सब का क्या कर दो, सॉल्व करके देखो, हमारे पास यही आंसर आएगा। देखो थ्री पी वन का मतलब है कि ऊपर आ जाएगा एन का फैक्टोरियल, यानी कि थ्री का फैक्टोरियल डिवाइड बाय क्या हो जाएगा नीचे एन माइनस are, तो तीन माइनस एक, तीन माइनस एक का क्या हो जाएगा जी फैक्टोरियल, इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर का फैक्टोरियल ऊपर हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा फोर माइनस वन का फैक्टोरियल। ऐसे ही यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स पी वन का मतलब सिक्स का फैक्टोरियल ऊपर, नीचे क्या हो जाएगा सिक्स माइनस वन का फैक्टोरियल। अब यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई कीजिए भाई, तो क्या हो जाएगा ये, ये थ्री का फैक्टोरियल को हम ऐसे लिख सकता हूँ थ्री इंटू टू का फैक्टोरियल, वैसे three into two into one वही तो हुआ, three minus two, three minus one कितना हो गया टू, तो टू का फैक्टोरियल इंटू ये कितना हो गया फोर इंटू ऐसे कर सकता हूँ मैं थ्री का फैक्टोरियल, नीचे क्या हो जाएगा फोर माइनस वन थ्री का फैक्टोरियल इंटू सिक्स, सिक्स का फैक्टोरियल को हम ऐसे लिख सकते हैं सिक्स इंटू फाइव का फैक्टोरियल, नीचे क्या हो जाएगा सिक्स माइनस वन फाइव का फैक्टोरियल, फाइव फैक्टोरियल से फाइव फैक्टोरियल कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, टू फैक्टोरियल से टू फैक्टोरियल कैंसिल। तो यहाँ पे फाइनली हमारे पास जो बच रहा है वो क्या बच रहा है हमारा three into four into six, तीन चौको बारह छक्के बहत्तर। तो देखो वही चीज़ हम डायरेक्ट भी कर रहे थे यहाँ पे जब हमारे पास सीधे डाटा अवेलेबल था, तो ये हम ऐसे परमुटेशन लगा के भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर पा रहे थे। अब जब थोड़ा सा डाटा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है तो वहाँ पे हम ये ऐसे डायरेक्ट नहीं कर पाते हैं, फिर यहाँ पे ये फॉर्मूला बहुत काम आता है। अभी तो हम जैसे कर पा रहे हैं तो बहुत तर तरीके से पहन सकते हैं भाई, ये ऐसे अरेंजमेंट बन रहा है, ये चीज़ यहीं से, ये जो चीज़ निकली है वो यहीं से निकली है। अच्छा, बाकी मैं कुछ बताना चाह रहा था इसमें, शायद नहीं। तो ये था जी परमुटेशन का जो बेसिक सा होता है। हाँ मैं ये कहना चाह रहा था, जैसे हमने जो पिछले क्वेश्चन किए थे उनमें हम डिजिट बना रहे थे, तो ये यहाँ पे ऐसे तीन अंकों की संख्या, चार अंकों की संख्या ऐसे बनाई थी ना हमने, तो वहाँ पे भी ये ऐसा लॉजिक लगा के आप उन वीडियोस में ये वाला लॉजिक लगा के चेक कीजिए, जो परमुटेशन वाला है एनपीआर वाला, ये लगा के चेक कीजिए कि हम डायरेक्ट कर रहे थे ना, हम सीधे ऐसे ही कर रहे थे कि इतने डिजिट अवेलेबल हैं, इतने डिजिट अवेलेबल हैं, उनका प्रोडक्ट करके टोटल नंबर ऑफ पॉसिबल, मतलब जो जितने भी पॉसिबल नंबर बन पा रहे थे वो हम निकाल लेते थे। वहाँ पे आप ये लगा के देखिए जो पुराने वीडियोज़ हैं, आपका आंसर मैच करना चाहिए। I hope जो ये कॉन्सेप्ट वो आपकी समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, आपसे मुलाकात होगी किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.